जब हकीम साहब ने मेरे को सजेस्ट किया पी केयर के बारे में, वो टैबलेट्स मैं कंटिन्यू किया। मैंने वन वीक में ही क्या उसका ये है स्ट्रेंथ है करके मेरे को मालूम हुआ। उसके बाद मैं वो कंटिन्यू किया तीन महीने। अभी मैं एटी एटी फाइव परसेंट मैं ठीक हूँ। आप भी एक बार कोशिश करो, ट्राई करने के बाद आपको भी पता होगा यूनानी ट्रीटमेंट कैसा है, क्या है करके बोल के।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ शैलजा त्यागी। दर्शकों, Sehat Aur Zindagi प्रोग्राम की टीम पहुंची हुई है हकीम साहब के आदेश अनुसार बैंगलोर में। इससे पहले हम हैदराबाद गए थे और उससे पहले भी हम मुंबई में विजिट किए और उसके बाद हमने हरियाणा में भी बहुत सारे पेशेंट से मुलाकात की है और लगातार ये सिलसिला चलता ही जा रहा है, क्योंकि आप लोग हमें अपने घर इनवाइट कर रहे हैं और अपनी सेहत का हाल जो आपने बताया हमें, जो हमें फीडबैक मिले, उससे हमारी पूरी टीम को इतनी खुशी होती है, क्योंकि हम खुद देखते हैं आपको कि आप कितने सेहतमंद हो गए हैं हकीम साहब के नुस्खे अपना के, हकीम साहब की दवाइयों का इस्तेमाल करके। तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि बैंगलोर मैं पहुंच गई हूं और बैंगलोर में मैं बहुत सारे पेशेंट से मुलाकात भी कर रही हूं। लगातार हम हर रोज़ बहुत सारे पेशेंट से जान रहे हैं उनकी सेहत का राज, कौन-कौन से नुस्खे, कौन-कौन सी दवाइयां हकीम साहब की वो अपना रहे हैं, कितने लोगों की वो खिदमत कर रहे हैं, कितना लोगों को फ़ायदा पहुंचा रहे हैं। ये सारी खास बातचीत मैं सभी पेशेंट से, सभी बैंगलोर वासी से कर रही हूं, जो हमारे प्रोग्राम का ना सिर्फ हिस्सा हैं बल्कि एक परिवार का सदस्य हैं। तो मैं आज जिनके साथ मौजूद हूँ, जिनसे मैं जानूंगी कि हकीम साहब से वो कैसे जुड़े, क्या कुछ उन्हें बीमारी थी और वो करते क्या हैं और कितना सेहतमंद अब वो खुद को महसूस करते हैं उन दवाइयों के ज़रिए, उन नुस्खों के ज़रिए जो जाने उन्होंने हकीम साहब से उन्होंने अपनाए। तो बिना देरी किए उनसे बात करते हैं, जिनका नाम है उदय कुमार। मिलकर उनका स्वागत करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। उदय कुमार जी, आपकी उम्र कितनी है, आप करते क्या हैं और घर में कौन-कौन है?
मेरा उम्र 48 है, मैं अभी अनमैरिड हूँ, माँ के साथ हूँ।
हम्म। अच्छा।
मैं एक स्कूल ट्रिप का वो स्कूल ट्रिप्स करता हूँ, बच्चे बुला लग जाने के बुला लग जाने के।
अच्छा, अच्छा।
मेरा खुद का दो गाड़ी है, उसमें ट्रिप कर रहा हूँ।
अच्छा, अच्छा। अच्छा, आपको तकलीफ क्या थी और आप हकीम साहब से कैसे जुड़े?
मेरे को क्या गैस्ट्रिक का प्रॉब्लम था, बहुत इधर पेट में, हाथ में, पेट में सभी दर्द हो रहा था, चोट चोट के वो दर्द होता था।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म,
मेरा एक दोस्त ने सजेस्ट किया हकीम साहब से मिले जाके करके बोल के, वो कलासपाड़ा में उसका क्लिनिक है, उधर जाके मैं मिला उनको, उसको बताया ऐसा प्रॉब्लम है करके बोल के।
हम्म, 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 हम्म,
उन्हें पी केयर का एक टैबलेट का बोले उन्होंने।
हम्म,
बोलने में वो तीन महीने कंटिन्यू करना करके बोल के तीन महीने मैं किया, वो टैबलेट्स ने लिया मैं।
हम्म, हम्म,
अभी मैं मेरे को एक एटी परसेंट रिलीफ रिलीफ मिला है उसमें।
आराम। ठीक है। जो आपको गैस का प्रॉब्लम था, तो जब तक आपने हकीम साहब की दवाइयाँ नहीं अपनाई थी, तब आपको क्या कुछ परेशानियाँ होती थी उससे पहले? गैस बनती थी तो आपको मोशन जाने में प्रॉब्लम होती थी या खाना खाने में प्रॉब्लम होती थी, या आपका मन नहीं करता था कि मैं घर से बाहर निकलूं, कहीं मुझे फिर से गैस तो नहीं बन जाएगी, पेट भारी भारी तो नहीं रहता था, तो ऐसी तमाम चीज़ें आपके साथ होती थी?
हाँ, प्रॉब्लम होती थी, पेट बड़ा हो जाने का होता था, मोशन का प्रॉब्लम होता था और डकार आने में भी मुश्किल होता था।
हम्म, हम्म, हम्म,
उसमें अभी दवाई खाने में अभी रिलीफ आती नहीं, आती नहीं थी, आधा आने का वो शक हो जाएगा, वो
तो डकार आती नहीं थी या फिर खट्टी डकारें आती थी? आती नहीं थी। अच्छा, यानी प्रॉपर खाना डाइजेस्ट नहीं होता था आपको, तो पी केयर से आपको आराम है।
डाइजेस्ट नहीं होता था। आराम है।
अच्छा, पी केयर का इस्तेमाल जब आपने करना शुरू किया तो कितने वक्त में आपको ये लगा कि मुझे आराम मिल रहा है?
वन वीक के बाद मेरे को रिलीफ होने का शुरू हुआ।
हाँ हाँ।
हाँ, उसके बाद कंटिन्यू किया मैं टैबलेट, तो मैं बंद नहीं किया।
हाँ हाँ।
तीन महीने का कंटिन्यू टैबलेट लिया मैं। अभी हाँ, पूरा कोर्स कोर्स मैं कंप्लीट किया।
पूरा कोर्स आपने कंप्लीट किया,
अभी एटी परसेंट मेरे को आराम है।
आराम हो गया है।
हाँ,
ठीक है, तो आपको तो पेट में आराम हो गया है और सारे पेशेंट अधिकतर ऐसे ही होते हैं जिन्हें पेट की ही प्रॉब्लम रहती है, और पेट की प्रॉब्लम होती है तो उसी समय और बहुत सारी बीमारियां भी हो जाती हैं। तो क्या आपने अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी बताया कि अगर उनको भी पेट का कोई प्रॉब्लम है तो ये दवाई उनके लिए फ़ायदेमंद है, या फिर और कोई दवाई उन्होंने उनको आपने बताई हो हकीम साहब की?
हकीम साहब के वही वो अंकिया में भी जो रोशनी कम होने का उसको भी बताया वो।
अपने फ्रेंड को?
हाँ, नहीं नहीं नहीं, मेरे को भी प्रॉब्लम है वो।
आंखों की?
हाँ, आंखों की, वो भी वो सजेस्ट किया है मेरे को।
हम्म, हम्म, हम्म।
छः महीने का कोर्स है वो, छः महीने का।
नहीं, आपने क्या और लोगों की भी खिदमत की और लोगों तक भी पहुंचाई है?
मेरा फैमिली, मेरे दोस्तों को सभी मैं जो मेरे को रिलीफ मिल रहा है मैं उसको भी बता कर हूँ, ऐसा हकीम साहब से मिलो, गैस्ट्रिक का प्रॉब्लम जो कुछ प्रॉब्लम है उससे जाके मिलो, उससे ठीक होएगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
मेरे को अभी ठीक हो है, एटी परसेंट मैं क्लियर हूँ।
हम्म,
इसीलिए मैं सबको दोस्तों के लिए सभी मैं इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ, हकीम साहब के ये बात बात करके बोल रहा हूँ।
ठीक है। अच्छा, जो बैंगलोर में हमारा क्लिनिक है, आपने मुनव्वर साहब की जिक्र किया है, तो वो आपको Hakim Suleman Khan साहब की दवाइयाँ देते हैं, तो कभी आपकी बात Hakim Suleman Khan साहब से हुई है या आप उनका कोई प्रोग्राम देखते हैं?
मुनावर साहब नहीं, अब तो तक देखा नहीं, अब नहीं नहीं नहीं, यूट्यूब पे भी नहीं सजेस्ट किया वो।
कभी नहीं देखा? यूट्यूब पे भी नहीं देखा?
अभी नेक्स्ट टाइम अब आप बोल रहे हैं ना, अभी मैं देखूंगा। मैं अभी अभी कोशिश करके मेरे दोस्त लोग इनके लिए सभी सजेस्ट करूंगा, ऐसा
अच्छा, चलिए। हाँ हाँ हाँ, तो यानी आप Hakim Suleman Khan साहब की दवाइयाँ सिर्फ एक भरोसे पर खाया करते हैं और उससे आपको 85% आराम मिल गया है।
डेफिनेट आराम मिले।
तो खाने में कोई परहेज़ तो नहीं करते, सब कुछ खाते हैं?
नहीं नहीं, सब कुछ खा सकते करके बोला हुआ, मैं भी वैसा ही सब कुछ खा रहा था, मेरा को तो कुछ कुछ भी तकलीफ नहीं है।
सब खा लेते हैं।
जिस दिन से मैं शुरू किया टैबलेट्स, अभी मैं आराम हूँ।
हम्म हम्म। तो टैबलेट के अलावा भी आपने कोई और दवाइयों का इस्तेमाल किया था?
ये टैबलेट्स के पहले मैं इंग्लिश दवा सभी लिया था, वो कुछ भी वो मेरे को फर्क नहीं पड़ा, नहीं पड़ा।
हाँ हाँ, फर्क नहीं पड़ा आपको। अच्छा,
मैं ये टैबलेट नहीं लेने के बाद अभी मुझे परमानेंट दूसरा मैं कुछ सा कोई सा भी टैबलेट नहीं ले रहा हूँ।
तो आप क्या कहेंगे कि आने वाले समय में अगर आपको कोई तकलीफ होती है तो यूनानी ट्रीटमेंट लेंगे या कोई अदर ट्रीटमेंट?
अभी इसमें अच्छा वो नहीं वो नहीं कराया तो मैं यूनानी ट्रीटमेंट ही नहीं जाने जाने का है।
तो पूरा विश्वास है कि कोई बीमारी होगी, कोई परेशानी होगी तो तुरंत यूनानी ट्रीटमेंट अपनाऊंगा।
हाँ ठीक
तो यानी आप सब्र रख लेंगे सर, क्योंकि सब्र जो रख सकते हैं वही यूनानी ट्रीटमेंट अपना पाते हैं।
रखूँगा।
चलिए, जो लोग आपको सुन रहे हैं, जिन्होंने अभी तक यूनानी ट्रीटमेंट नहीं अपनाया है, उनको आप अपनी तरफ से क्या मैसेज देना चाहेंगे? आपका एक्सपीरियंस क्या कहता है?
मेरा एक्सपीरियंस तो मैं अब इंग्लिश दवाएं सभी लिया मैं, उसमें कुछ भी मेरे को फ़र्क नहीं पड़ा। जब हकीम साहब ने मेरे को सजेस्ट किया पी केयर के बारे में, वो टैबलेट्स मैं कंटिन्यू किया, मेरे को वन वीक में ही मेरे को क्या उसका ये है स्ट्रेंथ है करके मेरे को बताया, वो, वो मालूम हुआ। उसके बाद मैं वो कंटिन्यू किया तीन महीने, अभी मैं एटी एटी फाइव परसेंट मैं ठीक हूँ। अब मैं आपको क्या बोल रहा हूँ करके बोला तो आप भी एक बार कोशिश करो, कोशिश करके ट्राई करो, ट्राई करने के बाद आपको भी पता होगा यूनानी ट्रीटमेंट कैसा है क्या है करके बोल के।
बहुत बहुत शुक्रिया उदय जी, आपने अपना वक्त हमें दिया और बहुत अच्छा लगा ये जान के कि आपको जो गैस की प्रॉब्लम थी वो ठीक हो गई है। पहले आपने दवाइयों का बहुत सारा इस्तेमाल किया यूनानी ट्रीटमेंट से अलग और आपको रिलीफ नहीं मिल पाया था, लेकिन अब आप सेहतमंद हैं, स्वस्थ हैं। शुक्रिया सर उसके लिए, आपने अपना वक्त हमें दिया।
Thank you.
तो दर्शकों, आप सभी ने सुना, बैंगलोर में रहते हैं उदय जी और उनसे ख़ास मुलाकात करने हम उनके पास पहुँचे और आपने खुद सुना ये कि उन्हें गैस की प्रॉब्लम थी, खाने में दिक्कत होती थी, डकार अच्छे से नहीं आती थी और तमाम तरीके की परेशानियों का उन्होंने सामना किया। लेकिन जब उन्होंने हकीम साहब की पी केयर टैबलेट का इस्तेमाल किया, जो खासकर पेट की प्रॉब्लम को ठीक करता है, तो अब उन्हें आराम मिल गया है 85%। देखिए, बहुत बड़ा एक परसेंट होता है। अगर आप 85% आराम पा लेते हैं तो यकीन मानिए आप पूरी तरीके से ठीक हो सकते हैं, यानी कि 85% 100% में बदल सकता है। लेकिन उसके लिए आपको कोशिश करनी होती है उदय जी की तरह। तो आप लोग भी विश्वास रखिए खुद पर कि मैं ठीक हो सकता हूँ, वो भी घर बैठे-बैठे। तो आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, आप लोग भी अपने घर आमंत्रित हमें कर सकते हैं। किसी भी सिटी में, किसी भी कस्बे में आप लोग क्यों ना रहते हो, हम आएंगे आपसे मुलाकात करने आपके घर, लेकिन उसके लिए आपको बस हमारे साथ कांटेक्ट करना होगा। आज के इस खास कार्यक्रम में बस इतना ही। अब मुझे भी दीजिए इजाज़त। नमस्कार, आदाब।